जैश्री कृष्णा आईए चानते हैं आज द्वादसी के दिन मातुलसी की यह कथा। तुलसी से जुड़ी एक कथा बहुत प्रचलित है। श्रीमत देवी भागवत पुरार में इनके अवतरर की दिव्यलिला कथा भी बनाई गई है। एक बार सीव ने अपने तेज को समुंद्र में फेक दिया था। उससे एक महातेजस्वी बालक ने जन्म लिया। यह बालक आगे चलकर जालंधर के नाम से पराक्रमी दैत्यराजा बना। इसकी राजधानी का नाम जालंधर नगरी थी। दैत्यराज कालनेमी की कन्या ब्रिंदा का विवा जलंधर से हुआ। जालंधर महाराचस्था अपनी सत्ता के मद में चूर उसने माता लच्मी को पाने की कामना से युध किया। परन्तु समुंद्र से ही उत्पन होने के कारण माता लच्मी ने उसे अपने भाई के रूप में स्विकार किया। वहा से पराजित होकर वह देवी पारवती को पाने की लालसा से कैलास परवत पर गया। भग्मान देवाधि देव सीव का ही रूप धर कर माता पारवती की समीप गया। परंतु मान ने अपने योगबल से उसे तुरंद पहचान लिया तथा वहा से अंतरध्यान हो गए। देवी पारवती ने कृध होकर सारा ब्रितान भगवान विशुडू को सुनाया। जालंधर की पतनी ब्रिंदा अतियंत पती ब्रताइस्त्री थी। उसी के पती ब्रध्धन की सक्ति से जालंधर न तो मारा जाता था और न ही पराजित होता था। इसलिए जालंधर का नास करने के लिए ब्रिंदा के पती ब्रद्धन को भं करना बहुत जरूरी था इसी कारण भगवान विश्डू रिसी का वेश धारड कर बन में जा पहुचे जहां ब्रिंदा अकेली भ्रमड कर रही थी भगवान के साथ दो माया भी राचस भी थे जिन्हें देखकर ब्रिंदा भैभीत हो गई रिसी ने ब्रिंदा के सामने पल में दोनों को भस्म कर दिया उनकी सक्ती देखकर ब्रिंदा ने कैलास परवत पर महादीव के साथ युद कर रहे अपने पती जालंधर के बारे में पूछा रिसी ने अपने माया जाल से दो बानर प्रकट किये एक बानर के हाथ में जालंधर का सिर्था तथा दूसरे के हाथ में धड़ अपने पती की यह दसादिक कर ब्रिंदा मुर्चित होकर गिर पड़ी खोस में आने पर उन्होंने रिसी रुपी भगवान से बिन्ती की की वह उसके पती को जिवीत करें भगवान ने अपने माया से पुनह जालंधर का सिर्थर से जोड़ दिया परन्तु स्वैम भी वह उसी शरीर में प्रवेश कर गए ब्रिंदा को इस छल का जरा आभास न हुआ जालंधर बने भगवान के साथ ब्रिंदा पती ब्रता का वेवहार करने लगी जिससे उसका सतित्व भंग हो गया ऐसा होते ही ब्रिंदा का पती जालंधर युध में हार गया इस सारी लेला का जब ब्रिंदा को पता चला तो उसने कुरुध होकर भगवान विश्रू को सिला होने का स्राप दे दिया तथा स्वैम सती हो गए जहां ब्रिंदा भहस्म हुई वहां तुलसी का पउधा उगा भगवान विश्रू ने ब्रिंदा से कहा ही ब्रिंदा तुम अपने सतित्व के कारण मुझे लच्मी से भी अधिक प्रिय हो गई हो अब तुम तुलसी के रूप में सदा मेरे साथ रहोगी जो मनुष्य भी मेरे साली ग्राम रूप के साथ तुलसी का विवाह करेगा उसे इस लोग और परलोग में विपुलियस प्राप्त होगा जिस घर में तुलसी होती हैं वहां यम के दूत भी असमय नहीं जा सकते गंगा वर नर्मदा के जल में असनान तथा तुलसी का पूजन बराबर माना जाता है चाहे मनुष्य कितना भी पापी के उना हो मृत्यू के समय जिसके प्राड मंजरी रहित तुलसी और गंगा जल मुख में रखकर निकल जाते हैं वह पापों से मुक्त होकर बैंकूंठ धाम को प्राप्त होता है जो मनुष्य तुलसी और आवलों की छाया में अपने पित्रों को स्राध करता है उसके पित्र मुख को प्राप्त हो जाते हैं